नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो देखिए, आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं PhD प्रोग्राम एडमिशन 2024-25 सेशन के बारे में। तो इस वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले हैं उसमें से कई सारे यूनिवर्सिटीज जो हैं वह central यूनिवर्सिटीज़ हैं और कई सारे यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो state यूनिवर्सिटीज़ हैं। इसलिए ऑलमोस्ट हम लोग 10 यूनिवर्सिटी से आए हुए PhD Admission Notification के बारे में बात करेंगे। वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा ताकि आप कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना कर सकें। इसमें हम विस्तार से बात करेंगे नंबर ऑफ सीट्स के बारे में, कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं और क्या-क्या वहां पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाला है। तो चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए, यदि पहले नंबर पे हम लोग बात करें तो यहाँ पर जो यह जो यूनिवर्सिटी है यह एक state university है। यहाँ पर 31/7/2024 तक यानी 31 जुलाई 2024 तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। ग्यारह सौ रुपया प्रोसेसिंग शुल्क है, लेकिन आवेदन शुल्क 500 है। उसके बाद यहाँ पर यदि हम लोग सब्जेक्ट वाइज बात करें कि कितनी सीटें खाली हैं तो वो आप एक बार देख लीजिए। यूनिवर्सिटी का नाम है गुरुकुल कांगड़ी यूनिवर्सिटी, यह हरिद्वार में है, उत्तराखंड में है। यह एक state university है। यहाँ पे देखिए संस्कृत में सीटें खाली हैं, यहाँ पे सब्जेक्ट का नाम है और यहाँ पे नंबर ऑफ सीट्स है, आप देखते चलेंगे। और बीच में जो है वह रिसर्च एरिया एलाइड सब्जेक्ट है, यानी कि आपने इसमें से किसी में भी एमए किया है तो आप संस्कृत में यहाँ पे PhD कर सकते हो। वैदिक लिटरेचर में दो है, फिलोसफी में नहीं है, इंग्लिश लिटरेचर में नहीं है, हिंदी में देखेंगे तो चार सीटें यहाँ पर खाली हैं। यौगिक साइंस में बात करेंगे तो यौगिक साइंस में यहाँ पे दो सीटें हैं। Ancient Indian history, culture and archaeology में तेरह सीटें हैं। साइकोलॉजी की बात करें तो साइकोलॉजी में टोटल पाँच सीटें खाली हैं। मैनेजमेंट में बात करें तो टोटल ग्यारह सीटें खाली हैं। उसके बाद यदि हम लोग फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में यहाँ पे टोटल सात सीटें हैं। केमिस्ट्री में यहाँ पे टोटल चौदह सीटें खाली हैं। देन मैथमेटिक्स की बात करें तो मैथ में बारह सीटें हैं। कंप्यूटर साइंस में यहाँ पे फिफ्टी वन सीट्स खाली हैं। जूलॉजी की बात करें तो जूलॉजी में यहाँ पे आठ सीटें हैं, जूलॉजी और इन्वायरमेंटल साइंस को मिला करके। बॉटनी की बात करें तो इसमें बॉटनी में पंद्रह सीटें हैं, बॉटनी और माइक्रोबायोलॉजी दोनों मिला करके। फिजिकल एजुकेशन में यहाँ पे दो सीटें खाली हैं। अप्लाइड साइंस में यदि बात करें तो फिजिक्स में यहाँ पे छः है, केमिस्ट्री में नौ है, मैथमेटिक्स में तीन है और कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में पाँच है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में यहाँ पे चार सीटें हैं। फार्मास्यूटिकल साइंसेज में आठ है। इकोनॉमिक्स की बात करें तो सीटें यहाँ पे नहीं हैं, लेकिन ज्योतिर्विज्ञान और वैदिक कर्मकांड में एक सीटें खाली हैं। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में चार है, यानी टोटल एक सौ अट्ठासी, वन एट्टी एट सीटों की संख्या यहाँ पर है। उसके बाद यदि यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपको जो है ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करना है और ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करने के बाद आपको उसको डाउनलोड करके कुल सचिव गुरुकुल कांगड़ी सम विश्वविद्यालय डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी को बोलते हैं, डेढ़ सौ रुपये का आपको भुगतान करके इनके ऑफिस पे भेज देना है डाक के माध्यम से। तीस नवंबर 2024 से पहले आपको एनी how वहाँ पे चला जाना चाहिए। अब देखिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में यदि बात करें तो ये बहुत ज़रूरी है। ये यहाँ पर इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये सेम जो है आगे लागू होने वाला है, यानी आगे जो वीडियो में हम लोग बात करेंगे जिस यूनिवर्सिटीज़ के बारे में सेम क्राइटेरिया लागू होगा, इसलिए एक बार ध्यान से सुन लीजिए। देखिए, यदि आपने चार साल का ग्रेजुएशन किया है और उसके बाद एक साल का एमए किया है तब आप एलिजिबल हैं। शर्त यही है कि पचपन परसेंट नंबर होना चाहिए एमए में। यदि आपने चार साल का ग्रेजुएशन किया है तो आपके ग्रेजुएशन में 75 परसेंट मार्क्स का होना ज़रूरी है। लेकिन यदि आप रिजर्व्ड कैटेगरी से हैं देन आपके ग्रेजुएशन में 70 परसेंट नंबर मिनिमम चाहिए। यदि आपने तीन साल का ग्रेजुएशन किया है और प्लस में दो साल का एमए किया है तभी आप एलिजिबल हैं। पचपन परसेंट नंबर होने चाहिए। रिजर्व्ड कैटेगरी हैं तो 50 परसेंट मिनिमम होने चाहिए। उसके अलावा यदि आपने एमफिल किया है तो एमफिल में भी सेम क्राइटेरिया लागू होगा, यानी एमफिल किया है तो इसमें भी आपका 55 परसेंट होना ही चाहिए। यदि आप रिजर्व्ड हैं, रिजर्व्ड कैटेगरी से हैं, देन फिर आपको 50 परसेंट मार्क्स मिनिमम होना चाहिए। उसके अलावा इस यहाँ पर टेस्ट होगा और जिनके पास NET JRF है वहाँ पे डायरेक्ट जो है इंटरव्यू के लिए यहाँ पर अपीयर होंगे। तो इंटरव्यू में आपको एक रिसर्च प्रपोजल वगैरह लेकर के जाना, ये सब बहुत बेसिक बात है। आप लोग phd का इंटरव्यू कहीं दे रहे होंगे तो आप लोग समझ सकते हैं। आ, दूसरे नंबर पे यदि हम लोग बात करें दूसरी जो यूनिवर्सिटी है वह दूसरी यूनिवर्सिटी है, यह पंजाब यूनिवर्सिटी है। इसे कई लोग स्टेट भी मानते हैं, वहाँ पे पढ़ने वाले बच्चे इसे central भी मानते हैं। अब देखिए बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है, बहुत अच्छा इसका शानदार कैंपस है। अब यहाँ पे देखिए 9 अगस्त 2024 तक आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यह वेबसाइट है, आपको यहाँ से जा कर के अप्लाई करना है। यहाँ पे आपको टेस्ट देने की ज़रूरत होगी। Paper 1 और पेपर 2 एक एक घंटे का होगा, एक एक घंटे का होगा, एक दो घंटे का होगा। टेस्ट निकालेंगे, उसके बाद फिर आपको इंटरव्यू के लिए इनवाइट किया जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं सीट के बारे में। तो देखिए यहाँ पे फैकल्टी ऑफ आर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे ancient Indian history, culture and archaeology में टोटल 3 सीटें हैं। इकोनॉमिक्स की बात करें तो टोटल 8 सीटें हैं। गांधीयन एंड पीस स्टडीज में 3 सीटें हैं। पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में एक है। पॉलिटिकल साइंस में आप यहाँ पे ऑलमोस्ट मान के चलिए 8 सीटें खाली हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में 2 है। सिख स्टडीज में 2 सीटें खाली हैं। फैकल्टी ऑफ साइंस में यदि आप देखेंगे तो एंथ्रोपोलॉजी में 3 है, बायोकेमिस्ट्री में 2 है, बोटनी में आप यहाँ पे देख सकते हो लगभग 12-15 सीटें हैं, बायोफिजिक्स में भी लगभग 10-12 सीटें हैं। केमिस्ट्री की यदि बात करें तो यहाँ पर लगभग 30 के 30 से ज़्यादा ही, मतलब मान के चले 35-36 सीटें हैं।
आ, उसके अलावा चूँकि यहाँ पे कैंपस भी है और अफिलिएटेड कॉलेजेस भी हैं, तो दूसरे जगह पे केमिस्ट्री में जो है वह एक सीट है। जियोलॉजी में आप देख सकते हो यहाँ पे 25 सीटें के आसपास हैं। होम साइंस में 5 है। ह्यूमन जेनोमिक्स की बात करें तो यहाँ पे लगभग बारह सीटें हैं। माइक्रोबायल टेक्नोलॉजी में, बायोटेक्नोलॉजी इसमें दो है, माइक्रोबायोलॉजी में दो है, नैनो साइंस है, नैनो टेक्नोलॉजी में चार सीटें हैं। फिजिक्स में यहाँ पे पाँच है, स्टैटिस्टिक्स में दो है, स्टेम सेल एंड टिश्यू में एक है। जूलॉजी में आप यहाँ पे देख सकते हैं ऑलमोस्ट साठ सत्तर सीटें हैं। बिजनेस मैनेजमेंट एंड कॉमर्स की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हैं सभी में सीटें खाली हैं almost. Finance, accounting, human resource marketing, strategic management, business economics, human resource, human resource. उसी तरीके से यदि हम लोग लैंग्वेज की बात करें तो फैकल्टी ऑफ लैंग्वेज में पंजाबी और संस्कृत में सीटें खाली हैं। डिज़ाइन एंड फाइन आर्ट्स में आप देखेंगे वोकल एंड इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक में खाली हैं। फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग में आप देखेंगे तो सीएससी है, IT है, बायोटेक है, मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, इसमें इतने सारे सीट खाली हैं। नंबर ऑफ सीट्स बहुत हैं। उसके बाद यदि हम लोग इसमें देखें S S B U I C E T P U Chandigarh, इसमें देखेंगे केमिकल इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में यहाँ पे 29 और 5 सीटें हैं। टोटल आप यहाँ पे देखेंगे तो 23, इस तरीके से लगभग 30-40 सीटें खाली हैं। ओके। उसके बाद यदि हम लोग तीसरे यूनिवर्सिटी के बारे में बात करें, देखिए इसमें और क्या है, फार्मास्यूटिकल साइंस भी है, आप इसका भी सीट नंबर ऑफ सीट्स देख सकते हैं, पाँच, सोलह, छः, इस तरीके से। एडुकेशन में आप देख सकते हो फिजिकल एडुकेशन में इस तरीके से है, कम्युनिटी एडुकेशन एंड डेवलपमेंट में इतनी सीटें हैं। लॉज में देखें, फैकल्टी ऑफ लॉ में देखें तो तेरह, तीन, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस सीटें यहाँ पर भी खाली हैं। बाकी इसमें आ, कुछ ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बिल्कुल वही है जो सभी जगह पे शुरू में ही हमने बताया था कि वही यहाँ पर भी एप्लीकेबल होगा। टेस्ट दो पेपर का होगा, ये तो आपको पता है, कहीं पे भी टेस्ट होगा तो दो पेपर का ही होगा। रिसर्च मेथोडोलॉजी और फिर आपका जो है आ, एक मेन पेपर जिसमें आपने मास्टर किया है। यदि इंट्रेंस टेस्ट की बात करें तो 25 आठ 2024 संडे को यहाँ पर जो है इंट्रेंस होगा, चंडीगढ़ में ही होगा। उसके बाद यहाँ पर तीसरे नंबर पे बात करें मिजोरम विश्वविद्यालय के बारे में, तो देखिए तीसरी जो यूनिवर्सिटी है वह मिजोरम यूनिवर्सिटी है। यह एक central यूनिवर्सिटी है, ध्यान रखिएगा, central यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे बात करें कौन कौन से सब्जेक्ट में सीटें खाली हैं, तो यहाँ पे साइकोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, सोशल वर्क है, पॉलिटिकल साइंस है, हिस्ट्री एंड इथनोग्राफी है, सोशियोलॉजी है, फॉरेस्ट्री है। इधर देखते चलेंगे एडुकेशन है, एडुकेशन में यहाँ पे phd है, इंग्लिश है, मीजो में नहीं है लेकिन हिंदी में है, फिजिक्स में है, केमिस्ट्री में है, मैथ में है।
उसके अलावा आप देखिएगा इन्वायरमेंटल साइंस है, यहाँ पे इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री है, बॉटनी है, जियोलॉजी है, जियोलॉजी, ज्योग्राफी है, जूलॉजी है, बायोटेक है, हॉर्टिकल्चर है, डिजास्टर मैनेजमेंट है, आईटी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन है, पेट्रोलियम जियो साइंसेस है, इकोनॉमिक्स है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, कॉमर्स है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस है, लीव एमलिस सिविल इंजीनियरिंग के बारे में यहाँ पे phd है, मैनेजमेंट है, टूरिज्म है, प्लानिंग एंड आर्किटेक्चर है, मास कम्युनिकेशन है, क्लिनिकल साइकोलॉजी है। यहाँ पर आपको एक हज़ार रुपया फॉर्म भरने का लगेगा, आठ सौ रुपया S C S T candidates को लगेंगे। उसके बाद यदि बात करें कब तक, तो 14 अगस्त 2024 तक phd वाले फॉर्म भर सकते हैं। एमए वाले का 15 जुलाई तक ही था। बाकी आपको करना क्या है, आ, जो लोग अभी एमए का रिजल्ट वेट कर रहे हैं वो भी यहाँ पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। अगली यूनिवर्सिटी के बारे में बात करें तो यह भी एक central यूनिवर्सिटी है, यह सिक्किम यूनिवर्सिटी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन का डेट जो है 31 जुलाई तक है, तो आपके पास अभी पर्याप्त समय है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एलिजिबिलिटी बिल्कुल वही होने वाला है, इसलिए हम लोग डायरेक्ट जो है नंबर ऑफ सीट्स पे आएंगे कि किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें खाली हैं। एंथ्रोपोलॉजी के बारे में बात करें तो यहाँ पे छः सीटें हैं, भूटिया में एक सीट है। बॉटनी की बात करें तो बॉटनी में दो है, केमिस्ट्री में आप देखिए चौदह सीटें हैं, चाइनीज़ में दो है, कॉमर्स में दो सीटें हैं। कंप्यूटर एप्लीकेशन में भी चार सीटें खाली हैं। उसी तरीके से इकोनॉमिक्स में पाँच है, एजुकेशन में तीन है। इंग्लिश की बात करें तो यहाँ पे तीन सीटें खाली हैं। ज्योग्राफी में टोटल नौ सीटें हैं, जियोलॉजी में नौ सीटें खाली हैं। हिंदी की बात करें तो हिंदी में यहाँ पे चार सीटें खाली हैं, हिस्ट्री में दो सीटें हैं। उसके बाद हॉर्टिकल्चर में चार है, आईआर में सीटें नहीं हैं, लॉ में दो सीटें हैं, लेप्चा लिम्बू और मैनेजमेंट में सीटें नहीं हैं इस बार। मास कॉम में सात सीटें हैं, मैथमेटिक्स में चार है, माइक्रोबायोलॉजी में नौ सीटें हैं। म्यूजिक में भी यहाँ पे सीट खाली है, म्यूजिक में छः सीटें हैं। नेपाली की बात करें तो दो सीट है, पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट स्टडीज़ में एक है। फिजिक्स में यहाँ पे सोलह सीटें हैं, पॉलिटिकल साइंस में तीन है। साइकोलॉजी की बात करें तो साइकोलॉजी में टोटल छः सीटें हैं, सोशियोलॉजी में नहीं है, टूरिज्म यहाँ पे चार सीटें खाली हैं। उसके बाद जूलॉजी की बात करें तो यहाँ पे पाँच सीटें हैं और बाकी जो सब्जेक्ट था इसमें टोटल इतना ही था। उसके बाद फ़ी स्ट्रक्चर वगैरह तो आप यहाँ पे देख सकते हो, बहुत नॉमिनल फ़ी है, बहुत ज़्यादा फ़ी नहीं है। आपको एडमिशन मिले देन आपको डेफिनेटली यहाँ पे जाना चाहिए। हॉस्टल वगैरह भी है, बहुत आराम से मिल जाएगा, बहुत सस्ता भी है। चौथी जो अभी जो पाँचवें नंबर पे जो अभी हम लोग बात करने वाले हैं, इसमें चार यूनिवर्सिटीज़ का नोटिफिकेशन एक साथ है।
तो देखिए उत्तराखंड में जो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, यदि आप उनसे phd करना चाहते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पे श्रीदेव सुमन यूनिवर्सिटी है, सोबन सिंह जीना यूनिवर्सिटी है, उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी है और कुमाऊं यूनिवर्सिटी है नैनीताल में, तो ये चार स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। इन सभी के लिए एक ही कॉमन टेस्ट का आयोजन किया जाता है जिसे हम लोग कंबाइंड phd एंट्रेंस टेस्ट कहते हैं। तो ये 2024 का नोटिफिकेशन आ गया है, यानी एक टेस्ट पास करिए और चार यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल हो जाइए कि आप वहां पर phd Admission ले सकते हैं। देखिए आपको यहां पर जाकर के फॉर्म भरना है या फिर यहां से आप इसको नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। आप 22 जुलाई तक फॉर्म को भर सकते हैं, यानी ये आज ही तक था, लेकिन ठीक है, आ, वीडियो लेट से बना, लेकिन ठीक है आप अभी भी भर सकते हो मेरे ख्याल से। लेकिन आ, इन्होंने दिया क्या है, नहीं नहीं इसको तो फिर आ, मेरे ख्याल से इसको छोड़ना ही होगा, अप टू फाइव पी एम है तो ठीक है, इसको हटाते हैं। लास्ट यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बात करते हैं तो यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद है, आप यहाँ पे देख सकते हो, यह central यूनिवर्सिटी है। यहाँ से जाके आपको फॉर्म सबमिट करना है। यहाँ पर क्रेट के माध्यम से एडमिशन होता है। कॉमन रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट 2024 का फॉर्म आ गया है। ऑफलाइन मोड में एग्जाम होगा, प्रयागराज में ही होगा। गलतफहमी निकाल लीजिए, आपके पास जेआरएफ हो, नेट हो, कुछ भी हो, आपको यह टेस्ट देना ही होगा किसी भी हाल में। आप एक बार जितना नंबर आपको टेस्ट में आएगा आप फिर कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्टिव भी होता है, सब्जेक्टिव भी होता है, हर एक तरीके का सवाल पूछा जाता है। आपको 50% नंबर लाना होगा यदि आप अनरिजर्व्ड हैं तब। ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, पीडब्ल्यूडी है तो 45% मिनिमम लाना ही होगा। अठारह सौ रुपया फॉर्म भरने का लगेगा, नौ सौ रुपया लगेगा रिजर्व कैटेगरीज का। निगेटिव मार्किंग की व्यवस्था नहीं है। आप 12 अगस्त तक यहाँ पे फॉर्म सबमिट कर सकते हो। अब आते हैं डायरेक्ट, देखिए यहाँ पे लिखा है the JRF qualified candidates are also required to appear in CRET level one. आपको यहाँ पर टेस्ट देना ही होगा एनी how, किसी भी सूरत में। यहाँ पे देखिए ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस कैसे मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो इन्होंने यहाँ पे विस्तार से दिया है। आ, हम लोग डायरेक्ट आ जाते हैं नंबर ऑफ सीट्स के बारे में, किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें हैं। अब देखिए यहाँ पे मेरिट जो बनेगा उसमें हाई स्कूल का नंबर आपको यदि ये देखिए तीन क्राइटेरिया है, दो नंबर मिलेगा इस तरीके से, तो आपका जो भी है जितना भी नंबर है वो इस हिसाब से पचहत्तर नंबर का एपीआई जुड़ेगा। लेवल टू पंद्रह नंबर का होगा जो इंटरव्यू होगा, सत्तर परसेंट वेटेज। देखिए एक कैलकुलेशन है यार, आप एंट्रेंस तो देना ही होगा, बाकी यूनिवर्सिटी समझेगी क्या करना है, आप अच्छे से तैयारी कीजिए बस। डायरेक्ट आइए सब्जेक्ट वाइज सीट के बारे में। तो देखिए यहाँ पर जो है एक तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का मेन कैंपस से सीट आया है, दूसरा उससे अफिलिएटेड लगभग आठ नौ कॉलेजेस हैं उनसे भी सीट आया। देखिए तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं जिनसे भी सीटें आई हैं। तो हम आ, टोटल सीट के बारे में बात करेंगे। पहला नंबर जो है आप देख लीजिएगा, यह इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का मेन कैंपस में जो सीट खाली है वो है, ठीक है। अब चलते हैं एग्रीकल्चरल बॉटनी के बारे में बात करें तो यहाँ पे दो सीटें खाली हैं।
केमिस्ट्री में यहाँ पे दो सीटें हैं। Ancient Indian history culture and archaeology में 63 सीट्स हैं। एंथ्रोपोलॉजी में आठ हैं, अरेबिक में सीट नहीं है, एटमॉस्फेरिक साइंस में आठ सीटें हैं। बिहेवियरल एंड कॉग्निटिव साइंस के बारे में बात करें तो आठ सीटें हैं, बायोकेमिस्ट्री में छः हैं, उसके बाद इसमें तीन सीटें हैं बायो इन्फॉर्मेटिक्स में, बायोटेक में बात करें तो पाँच सीटें हैं, बॉटनी में यहाँ पे सिक्सटी सेवन है। केमिस्ट्री की बात करें तो एक वन हंड्रेड एंड फाइव है, कॉमर्स में बात करिएगा थर्टी थ्री है, कंप्यूटर साइंस में ग्यारह है, डिफेंस एंड स्ट्रैटेजिक स्टडीज़ में तेरह सीटें हैं। उसके बाद इसी में आगे बढ़ते चलें तो design and innovation in rural technology, इसमें टोटल छः सीटें हैं। डेवलपमेंट स्टडीज़ में सात हैं, अर्थ एंड प्लेनेटरी साइंसेस इसमें आठ सीटें हैं, इकोनॉमिक्स में जो है छत्तीस है। एडुकेशन की बात करें तो इसमें सिक्सटी सिक्स सीट्स खाली हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की बात करें तो इसमें ट्वेंटी नाइन है। उसके बाद इंग्लिश में बात करें तो सेवेंटी सिक्स सीटें खाली हैं। इन्वायरमेंटल साइंस में यहाँ पे आठ है। फूड एंड न्यूट्रिशन में ये बात करें तो यहाँ पे तीन सीटें हैं। फूड टेक्नोलॉजी में छः है। उसके बाद इसी में आगे चलते हैं, ज्योग्राफी में फोर्टी है, हिंदी में सेवेंटी है, जर्नलिज्म एंड मास कॉम में दस है, लॉ में फोर्टी सिक्स है, मटेरियल्स साइंस में दस है, मैथमेटिक्स में टोटल ट्वेंटी सिक्स सीट्स हैं। उसके बाद मेडिएवल एंड मॉडर्न हिस्ट्री में देखिए ट्वेंटी सेवन है, म्यूजिक एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स में दस है, पेंटिंग एंड विजुअल आर्ट्स में आठ है, पर्शियन में तो नहीं है लेकिन फिलोसफी में ट्वेंटी फाइव है, फिजिकल एजुकेशन में तीन है, फिजिक्स में फिफ्टी वन है, पॉलिटिकल साइंस में फिफ्टी सेवन है, साइकोलॉजी में फोर्टी वन है। उसके बाद संस्कृत की बात करें तो संस्कृत में आप यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टी नाइन है। उसके बाद इसमें फोर्टी थ्री है, सोशियोलॉजी में, स्टैटिस्टिक्स में फोर्टीन है, टेक्सटाइल में यहाँ पे दो है, थिएटर एंड फिल्म की बात करें तो सॉरी उर्दू में यहाँ पे दस है, एंड जूलॉजी में बात करें तो फिफ्टी वन, यानी टोटल ग्यारह सौ बेरासी। तो आप मान के चलिए बारह सौ सीटें यहाँ पर हैं और यहाँ पर लगभग एक सौ अट्ठासी सीटें थी। उसके बाद इन सब में स्कूल मिलाकर के मान के चलिए कि पच्चीस सौ से लेकर के तीन हज़ार सीटों के लिए phd Admission की वैकेंसी है। इसके बारे में हम लोग अभी इस वीडियो में विस्तार से बात कर रहे थे। देखिए किसी तरीके का कोई कंफ्यूजन है देन आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। KUSUM NET CLASSES का फेसबुक पेज और टेलीग्राम पेज दोनों आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। Thank you so much.